नमस्कार दोस्तों रोजना राशी फल दखने के लिए चैन को सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रिश कर दें ताकि दोस्तों आपकी राशे से जूड़ी सभी जानकारियां सबसे पहले आप तो पहुँशके और आप उन्हें देखर अपने जीवन के उत्तम सु युग कमना है तो आई दोस्तों जीके शाद बात करते हैं यश में ग्रह की दिदी केशी होंगी क्या क्या यूग बनेंगे और इन शभी कशर आपकी राशी पर क्या होगा किन-किन्चियों को लेकर यश में आपको सावधान रहना होगा और कौन-कौन से कारे आखिर आपक यहाइँ दोस्तों इदिन रभीार का दिर होगा और शुकुल पासी कसी तित दिर ही रहेगी रोही नाम का इदी नचतर हेगा और गोन-न खेटर मां का शीर शिब्रत कर चार मिनट चब और दो दो चार्मा इंद बिर्शा राक्षी पर संचार करेंगे तेरी नशिब की बारिज किसी और के छट पर बरस गई जो मिल गया उशे याद रख जो नहीं मिला उशे भूल जा दोस्तों सोच आता है हर कोई अपने कल के लिए पर कोई यह नहीं सोचता कि आज जिसका दिल दुखाया है वो शोया होगा की नहीं दोस्तों कभी प्यार करने का दिल करे तो अपने गमों से करना शुना है जिसे जितना प्यार करो वो उतना ही दूर चला जाता है दोस्तों किसी इंसान को दुख देना इतना आशान है जितना समंदर में पतर फेगना पर ये कोई नहीं जानता कि वो कितनी गहराई तक गया होगा किसी रोज याद नो कर पाऊं तो खुदगर्ज मस्चमाईना ए दोस्त दरसल छोटी सी जिंदगी में परिशानिया ही बहुत है जिंदगी में मनजिले तो मिल जाती है बस लोग नहीं मिलते जिनें हम दिल से चाते हैं आशों का कोई वज़न नहीं होता पर निकल जाने पर मन काफी हलका होता है दोस्तों किसी के दर्द की दवाबनों जख्म तो हर इंसान देते हैं दोस्तों कब तक साथ निमाते हैं लोग आशों की तरह बिछर जाते हैं लोग वो जमाना और था लोग रोते थे गेरों के लिए आज तो अपनों को रूला कर मुस्कुराते हैं लोग तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राशीफल की देनी राशीफल दोस्तों पिछले कुछ शमय से किसी के साथ चल रहे खराब शम्मन्दों में यह सुधार रहेगा गर के सुक्सिधाओं शमन्दीद कारियों में भी आपका विशफिश यसमय यह समय योगदान रहेगा यश में यह समय आर्ते की सित्य भी उचित बने रहेगी भव PHP शम्मन्दी निवेश करने के लिए इसो समय होगा आपके लिए बहुत यह अच्छा समय होगा शाथी यश्मेश सावधानी की बात करें तो दोस्तों यश्मेश संतान से समझीद कुछ कारियों में खर्चों के दिखता रहेगी अपनी बावुता जिसे स्ववापर नियंतर रखें अन्यता कुछ लोग आपका यश्मेश गलत फायदा भी उठा शकते हैं दोस्तों यश्मेश दो पर बात ग्रह श्तितियां आपके लिए कुछ विप्रित रहेंगी तथा मन में कुछ नकार्तमक विचार भी आपको परिशान कर सकते हैं इसके साथ दोस्तों आपके लिए समय होंगे दोस्तों यश्मेश कुछ शमाजिक दिता धार्मेक संस्ताओं के प्रति आपका जो योगदान होगा शमाज में आपको एक नई पहचान देगा दोस्तों किसी पारिवरिक मोद्दे में आपकी जो प्रस्तिति होगी विशेश रूप से महत्पूर रहेंगी यश्मेश प्रस्तितियों में शकार्तम परिवर्दन भी आ रहा है इसका उचिद सुधी प्योग करें ये आपके लिबायतर होगे इसको पायां दोस्तों यश्मेश ध्यान रखें कि किसी नईतिकी रिस्तेदार के वज़़शे धन की यहानियों होना शम्भव होगा लेंदन करतेश में लपरवाई ना बरते हैं घर के बज़़गों के श्वास्त का विशे ध्यान रखने की भी जरुद होगी यश्मेश किसी भी यात्रा को करने के लिए समय होगे उचिद समय नहीं होगे इसलिए दोस्तों यश्मी आत्रा को स्तगीत रखें यह आपके लिए बहतर होगे इसको प्राण दोस्तों यश्मेश आपके लिए समय होगे आपका अधिकतर श्मेश अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर तरीके से बनाने में वईत्यत होगे विद्यार्दियों को भी सिख्षा के नुरू भी कोई नोकरी मिलने से चिंता दूर होगी, धर्म कर्म तथा अध्यात्मिक गतिर्यों में भी आपकी यसे में रूची रहेंगी, इसको प्राम दोस्तों यह श्मय, तन के लेंदर श्मय कोई नुक्षान होने की तती भी बन रह रही है, जिनकी वजशी, तनाव और चिवचिला पंजिसा थोड़ा सा महौल भी रहेगा, दोस्तों आपकी अधिकार पुन्वानी दूसरों को नाराज कर सकती है, अपने शोभाव को सहज और नरम बना कर रखें, यह आपके लिए बैतर होंगे, इसको प्राम दोस्तों यह दोस्तों परिवार के शाथ घर की साथ सज्या संबंदी वश्तों की खरीदारी में अच्छा श्मय वहतित होगा, सबी सर्दस्यों की बीच हाज परियास तथा मरोजन बरा बातारन बना रहेगा, दोस्तों यह आप परिवार तथा वाविशाय की बीच बहत्रीन तालमिल ब नदर अंदाज ना करें, आप जो है किसी सणिंतर आप फिर गलत फेमी के स्विकार भी यह समय हो सकते हैं, किसी रिष्तेदार या फिर मित्र के भी कुछ शकास नहीं हो शकती है, इनके वज़र से दोस्तों मन थोड़ा सा वहतित रहेगा, विद्यारती वर्ग को पढ़ाई वज़र समय होंगे, वज़र में धन्शमंदी मामलों तथा युजनाओं को किसी कारी रूप देने के लिए जो समय होंगे, उचित समय होंगे, प्रंतों दोस्तों ववैस्ता बनाई रखने में बहुत अधिक शाउधनी रखने की भी आवशकता होंगे, क्योंकि दोस्तों इस्टाप के बीच कोई राजनिती चल सकती है, यश में राज की सफलता और पर सुगमता से परसन आप होते जाएंगे, इसको बायां दोस्तों यश में आपके केरियर के लिए जो समय होंगे, आपके वाईशाय के लिए जो समय होंगे, दोस्तों कोई भी नया काम शुरू क करना यश में ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि दोस्तों यश में कोई भी महत्मुन निरले गलत होने के वज़श्य आपको नुक्सान हो सकते हैं, दोस्तों बेहतर होगा कि वर्तमान प्रस्तितियों पर ही अपना ध्यान दें, तता नोकरी पेशावेक्तियों को भी काम के दिप होंगे, आपको बता दें कि किसी नई देकी मित्र की शलाश वे आपको कोई रुका हुआ, कारी भी यश में शंपन हो सकता है, नोकरी पेशावेक्तियों के लिए कुछ ट्राम पर शंबंदी योग भी बन रहे हैं, जिने में दोस्तों आपको तरक्य यश में संभा हो है, इ इसको बाहन दोस्तों, विशाय के दिर्शे से अभी गरश त्यतियां आपके पक्ष में नहीं है, दोस्तों अखरी पेशावेक्तियों पर यश में अपने उजर्द गरार्यों का श्वय योग बना रहेगा, इसको बाहन दोस्तों याश में अगर आपकी लव लाइप को ले धर्मपत्नि या फिर जीवन सात्य से बात करते शमय अपने वानी पर्शाय हम रखें यह आपके लवलाईब के यह पैतर रहेंगे इसको ब्रांद में खुशी भरा महार रहेगा प्रंतु तियां रखिए कि भारी शम्मन आपके यह आपके परिवार में शुक्षांति में बा कर पती पतनी की वीच थोड़ा सा तराव भी रहेगा बैतर होगा कि आप अपस में बैठ कर समस्या का हल निकाले यह आपके लवलाइब के लिए अपने प्रेम शमद्धों को लेकर गंबीर और इमान्दार रहेंगे इसको प्रांद दोस्तों यह में कर आपके स्वास्त यानि हेल्थ को लेकर बात करें तो दोस्तों सारीक और मानस्रीक धकान के वज़े से तनाव और थोड़े से कमज़ोरी भी आपके उपर हवी रह शकती है कुछ समय अपनी रूची पुन कारियों में भी शमय को लगाएं मेटेशन तता योगा आपके लिए उचीत इलाज होगा इसको परांद दोस्तों यह शमय आपके स्वास्त के लिए जो समय होगे दूसरीत पानी वा फिर खान पान के वज़े से पेट समय दिक्कते में भी पना हो शकती है दिनचरिया को शमीद बनाकर रखना आपके लिए आवशो होगा इसको परांद दोस्तों यह शमय आपके हैल्थ के लिए जो समय होगे दोस्तों अत्याधी काम के वज़े से पेरों में जो है आपका थकान वा फिर सुजन की समस्या रहाश रखती है हऊचु मगर आपकी भागिशाली रंग की बात करें तो भागिशाली रंग रहेगा हरा और भागिशाली अंक रहेगा छे